नमस्कार दोस्तों, मैं acharya ravindra Adhyatma Awareness पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो में यह बताने जा रहा हूं कि बहुत सारी समस्याएं आपके जीवन में हैं। कोर्ट कचहरी चल रहा है, शादियां नहीं हो रही है, या यूं कहें कि धन की बरकत नहीं है। ये सारे उपाय हैं। शास्त्र में बताया गया है कि सभी चीज का उपाय है। अगर आप बिल्कुल सच्चे मन से, दिल से, प्रेम से करते हो तो ये उपाय आपको मालामाल बना देता है, करोड़पति बना देता है, धनवान बना देता है। जो शब्द बोलो वो छोटा है, लेकिन दिल से करना है, प्रेम से करना है, निस्वार्थ करना है। अगर आप ये करते हो तो बिल्कुल आप समझो कि जीवन में ये सारी तकलीफें दूर हो सकती है। अब इसके करने के विधान भी हम बताएंगे, कौन कैसे कार्य करना है, यही तो मेन रूप से जानना है। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि प्रतीक चिन्ह, अगर गौ का मूर्ति लगा दो, बाघ का मूर्ति लगा दो, घोड़े का मूर्ति लगा दो, ये है क्या? यह आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा को देता है, वास्तु दोष को खत्म करता है, नकारात्मक ऊर्जा को खत्म करता है और जीवन में, घर में, जीवन में और घर में समृद्धि आती है, सुख आती है, शांति आती है। इसी चीज को समझना है। शास्त्र में बताया गया है, वैदिक ग्रंथों में बताया गया है, पुराणों में बताया गया है, उपनिषदों में बताया गया है कि आप jiv ki seva कैसे करते हो। आप समझिए, इस jiv ki seva में जैन धर्म ने बहुत ही क्लियर स्पष्ट किया है कि आपके द्वारा किसी जीव की हत्या नहीं हो, किसी जीव को कष्ट नहीं हो। इसके संबंध में जैन में सबसे ज्यादा विश्लेषण किया गया है। लेकिन ये सारे धर्म वैष्णव धर्म से निकले हुए हैं और इसका मूल जड़ जो है वैष्णव है। तो यही जो आपकी संस्कृति है, इसी को जानना है। आप क्यों जाते हो मंदिर में? देखते हो कि हम नंदी का पूजा करते हैं, हम चूहे का सेवा करते हैं, हम शेर का सेवा करते हैं, हम घोड़े का सेवा करते हैं, हम कुत्ते का सेवा करते हैं, तो ये कैसे है? हम नदियों का सेवा करते हैं, तो ये कैसे है? हम मछलियों का सेवा करते हैं। बावन अवतार जो आप देखते हो, मत्स्य अवतार देखते हो, ये सब है क्या? यह सब आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा लाने के लिए एक जो है सबसे बड़ा प्रयोग है। इसी चीज को समझना है।
अब ध्यान से समझें, हम एक एक करके वर्णन कर रहे हैं। आप घर में खाना बनाते हो, खाना बनाते हो तो आप ये समझो, जब आप रोटी बनाते हो, चपाती बनाते हैं, उसका परथन जो बच जाता है उसको थोड़ी सी घी डाल करके जो है सो ब्राउन कर लो और उसके बाद जो है उसमें थोड़ा सा शक्कर का बुरादा डाल करके उसको मिला लो और निकाल करके चींटियों को दे दो। इसी चीज को समझना है। chiti ki sewa सबसे बहुत महत्वपूर्ण सेवा बताया गया है। आपको धन की कमी हो रही है, आपको घर में समृद्धि नहीं हो रही है, तो आप कुछ तो करो। इसमें कोई खर्च ही नहीं है, एक सिक्के का खर्च नहीं है। घर में आप रोटी बनाते हो, उसका परथन लो, उसमें शक्कर का बूरा मिला करके कहीं भी जहां चींटी है सुनसान झाड़ के नीचे रख दो। जितना चींटियां खाएगी उतना आपके लिए जो है शनि ग्रह बलिष्ठ होगा, भगवान विष्णु का आशीर्वाद आपको मिलेगा। तो ये अगर आप करते हो तो आप मालो माल हो सकते हो, मालो माल हो सकते हो। कुछ ऐसे रामबाण उपाय है जिसको करने से आपके जीवन में चमत्कारी लाभ हो सकता है। आप गौ को हरा चारा देते हो, चमत्कारी लाभ मिलेगा। हम कहते हैं कुछ भी नहीं करो, पाँच के जी जो है सो आप आलू ले लो और गौशाला में गौ को खिला दो, मानोगे नहीं क्या लाभ मिलेगा, कितना लाभ मिलेगा, आप कल्पना नहीं कर सकते हो। करके देखो, निस्वार्थ भाव से करके देखो। आप जो है गौ को गुड़ रोटी खिलाते हो, कितना लाभ मिलेगा आप कल्पना नहीं कर सकते हो। तो ये सारा चीज क्योंकि सभी का संबंध जुड़ा हुआ है। हम कहते हैं कि जब पितृ सेवा करते हैं, पितृदान करते हैं, पितृ जो है अर्पण करते हैं, तो क्या होता है, तर्पण में क्या होता है, इस चीज को समझो। हमारी सबसे प्राथमिकता होती है कि हम जो है काक को खिलाएं, कौवे को खिलाएं, तो वो पितृ तक पहुंच जाती है। तो सबका एक गहरा संबंध है। हमारी संस्कृति हमारी जो है धरोहर है, और हमारी इस संस्कृति को अगर आप जीवन में उतार लेते हो तो कितना लाभ मिलेगा आप कल्पना भी नहीं कर सकते हो। एक रामबाण उपाय है जिसको महा उपाय कर सकते हैं। गुरु पुक के दिन, रवि पुक के दिन अगर आप नारियल ले लो, पानी वाला नारियल जिसमें खोपरा रहता है, और उसका पानी निकाल दो या पानी सहित उसमें शक्कर डाल करके और केवल उसका मुंह दिखता रहे और किसी भी सुनसान झाड़ के नीचे रख दो, चींटियां महीनों खाते रहेंगे और जितना खाएंगे उतना आशीर्वाद देंगे और आपके धन में वृद्धि होगी, आपकी समृद्धि में वृद्धि होगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा। घर में शादियां नहीं हो रही है, तो क्या है, बंदर को खिलाओ, शादियां बहुत सरल ढंग से हो जाएगी, आपको पता नहीं लगेगा। तो ये सारे चीज जो है ग्रंथों से है, मैं अपने तरफ से कुछ भी नहीं कहने की कोशिश कर रहा हूं। और आपको यह एक प्रकार का हम उपाय बता रहे हैं कि आपके जीवन में कई चमत्कार हो सकते हैं जब आप सेवा भाव रखोगे। परमात्मा कहते हैं कि निस्वार्थ भाव से किया हुआ सेवा आपको कई गुना लाभ देता है, मोक्ष की प्राप्ति देती है। मोक्ष की बात हम इसलिए नहीं कर रहे हैं, कौन देखा है मोक्ष, लेकिन मोक्ष तो हो सकता है ना। आपके ऋण से मोक्ष हो सकता है, आपके जो है लड़ाई झगड़े से मोक्ष हो सकता है, आपके जीवन में समस्या से मोक्ष हो सकता है। ये सब मोक्ष है, यही तो है। आनंदित होकर के जियो, यही सबसे बड़ी चीज है। ध्यान से आप जीवन में करें, उपयोग में लाएं, आपको ये समृद्धि मिले तो कमेंट बॉक्स में बोलें गुरुजी आपने रामबाण उपाय बताया। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो। नमस्कार।